Alright, what's going on my loveliest and dearest people out there? Welcome to Padhle Tenthies. और आज हम करने वाले एक बहुत ही क्यूट सा और बहुत ही प्यारा सा चैप्टर जिसका नाम है Outcomes of Democracy. ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है, हमारे सिविक्स का आखिरी चैप्टर है, तो बिल्कुल आसानी से हमारा सिविक्स वैसे भी फुद्दू ही था और फुद्दू बन जाएगा इस चैप्टर के बाद में। तो बिफोर स्टार्टिंग the video, अगर तुम लोग चैनल को SUBSCRIBE नहीं करते, तुम नए हो चैनल के ऊपर, तो तुमको पता नहीं होगा कि इस चैनल की वाइब कैसे। चैनल की वाइब ऐसी कि यहाँ पर तुमको ऐसे बहुत ही दोस्त वाली, बहुत ही भाई वाली और बहुत ही ऐसी घरेलू वाइब आती है जिसमें तुमको ऐसा लगता है कि नहीं तुम लेक्चर नहीं देख रहे हो, तुम बस ऐसी किसी की बातें सुन रहे हो और उसका बाय प्रोडक्ट है कि तुम्हारी पढ़ाई भी हो रही है। तो इसलिए अगर तुम लोगों ने तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो मेक श्योर कि SUBSCRIBE कर लो। टारगेट है हमारा तीन लाख सब्सक्राइबर्स का within the month of April, ठीक है। तो अभी जितने भी तुम्हारे ग्रुप्स हैं ना सब जगह शेयर हो जाना चाहिए। मुझे नहीं पता तुमको जहां शेयर करना वहां शेयर करो, तुमको दस लोगों को लाना, बीस लोगों को लाना, जितने लोगों को लाना उतने लोगों को लाओ, पर बोलो कि भैया हमारा चैनल है padhle tenthies, बहुत ही खतरनाक वाला है, इस पर से जाके पढ़ना, ठीक है। चलो, और एक और चीज बताओ, अगर तुम लोगों ने अभी तक कॉन्कर बैच के अंदर एनरोल नहीं किया तो मेक श्योर कि तुम कॉन्कर बैच में एनरोल कर लो। बेसिकली ये क्या है, ये एक टोटली फ्री बैच है। ये जो तुमको पूरी रिवीजन सीरीज है ना, बेसिकली ये कॉन्कर बैच के अंदर, मतलब जितना भी लास्ट क्लास में तुम्हारा रिवीजन हो रहा है इसको हमने कॉन्कर बैच का नाम दिया। और ये सेम जैसे यूट्यूब पे वीडियोस आ रहे हैं अभी तुम्हारे अगले पंद्रह बीस दिन कुछ पूरा का पूरा रिवीजन होता रहेगा, तो सेम तरीके से ये ऐप पे भी चलने वाला है, यानी कि डाउटनट की ऐप के ऊपर भी कॉन्कर बैच रहेगी। सेम चीज जैसे यूट्यूब पे फ्री है वहां पर भी टोटली फ्री रहेगी। पर फिर भैया फिर हम ऐप पे क्यों देखें, हम यूट्यूब पे ही देख लेना। तो ऐप पे देखने के कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स हैं। क्या क्या है कि भैया तुमको सबसे पहले तो लेक्चर की स्लाइड्स मिलेंगी जो स्लाइड्स में पढ़ा रहा हूं। दूसरा तुमको चैप्टर की टेस्ट मिलेगी, all of this is completely free of cost, chapter test मिलेगी। तीसरा तुमको प्रैक्टिस क्वेश्चन होमवर्क में मिलेंगे, ठीक है, प्रैक्टिस क्वेश्चन का तुमको होमवर्क मिलेगा। और चौथा तुमको वहां पर एक एड फ्री एक्सपीरियंस मिलेगा, वहां पर तुमको कोई एड नहीं आएगा। तो तुमको कुछ भी नहीं करना, डाउटनट की ऐप को इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर से, और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखी है उस पर क्लिक करना, तो तुम जाके इस बैच में डाउटनट की ऐप में एनरोल कर सकते हो। सेम टाइम पे वहां पर भी लेक्चर आएगा, सेम टाइम पे यहाँ पर भी लेक्चर आएगा, पर वहां पर कुछ एक्स्ट्रा एडेड बेनिफिट्स हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वहां पर कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा यहाँ भागने का, तो तुम अपनी बिल्कुल पढ़ाई करते रहोगे सटीक तरीके से। Now let's begin Outcomes of Democracy. तो बिल्कुल दिमाग मत लगाओ, बहुत ही सिंपल चैप्टर है, बहुत ही फुद्दू चैप्टर है, तुमको बस एनसीईआरटी को रीड कर लेना है मेरा ये लेक्चर देखने के बाद, बाकी तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। सबसे सिंपल चीज समझो भाई, आउटकम का मतलब क्या होता है? आउटकम का मतलब होता है परिणाम, ठीक है। चलो Hindi राइटिंग बहुत ही घटिया है, सबको पता चल गया होगा, इसको English में लिख देते हैं भाई, ये होता है रिजल्ट, ठीक है। तो आउटकम का मतलब होता है रिजल्ट या परिणाम। तो हमको ये देखना है कि भाई डेमोक्रेसी के क्या क्या रिजल्ट्स हैं। हमने ये तो देख लिया भैया दुनिया भर की हमने गाथा गाली की डेमोक्रेसी ये डेमोक्रेसी वो, अब देख लेते कि भैया डेमोक्रेसी कहां अच्छा है और कहां बुरा है, ठीक है। बिल्कुल सामना कर लेते हैं, बिल्कुल सच का सामना हो जाए थोड़ी देर की डेमोक्रेसी अच्छा है भी या नहीं, कि बस हम ऐसी हवा बनाते रहते कि अरे डेमोक्रेसी कर लो, ये कर लो, वो कर लो। चलो बहुत ही बढ़िया। तो सबसे पहली चीज कि भाई डेमोक्रेसी बेटर तो है, ठीक है, मतलब तुम्हारा जो मानना हो तुमको मान लो, पर डेमोक्रेसी देखो भाई, मैं तुम लोगों को बताता हूं कि अगर तुम नए हो तुमको पता नहीं होगा, मैं बिल्कुल ऐसी दोस्त और ऐसी कॉमिक वाइब देने की कोशिश करता हूं लेक्चर्स के अंदर, ठीक है। तो मैं ऐसे थोड़ी इधर उधर की बात भी करता हूं, मैं भावनाओं में बह भी जाता हूं, पर उसका मेन एक एडवांटेज ये होता है कि तुम Connect कर पाते हो, तुमको ऐसा नहीं लगता कि तुम एक लेक्चर देख रहे हो आके कह रहे चलो बैठ गए और पढ़ाने लग गए। मस्ती होगी, ठीक है, मस्ती मजाक करते रहेंगे। और साथ में अगर तुम लोग मुझे Instagram पे फॉलो नहीं करते हो तो एट the rate कौन प्रणय जाके मुझे Instagram के ऊपर फॉलो कर लो। वहां पर बहुत सारे लोग ऐसे मेरी ऐसी क्लिप्स वगैरह निकाल के उससे मस्त मस्त वीडियोस बनाता हूं, तो मैं शेयर कर देता हूं। तो बस मैं तुम लोगों को बोल रहा हूं कि थोड़ी बहुत बना देना कभी अच्छा होता। <laughs> बट एनी which ways, डेमोक्रेसी बेटर तो है, ठीक है, तुमको जो बोलना बोलो, डेमोक्रेसी बेटर था, पर क्यों बेटर है? देखो, पहला प्रमोट्स इक्वालिटी अमंग सिटीजन्स, मतलब कि ये देखो एक बात हो गई प्रैक्टिकल ग्राउंड रियलिटी, ठीक है, कि ग्राउंड में एक्चुअली एक्चुअली हो क्या रहा है, ठीक है, और एक हो गई थ्योरेटिकल बात है। अभी हम कहीं यहां पर बीच की बात कर रहे हैं, ठीक है, मतलब थोड़ी बहुत थ्योरेटिकल बातें भी कर रहे हैं, मतलब जो कहने की बात होती है सिर्फ, और थोड़ी बहुत प्रैक्टिकल बातें भी कर रहे हैं जो कि एक्चुअल प्रैक्टिस में हमको क्या देखने को मिलता है, ठीक है, तो हम उसके कहीं बीच की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो भाई definitely promotes equality among citizens, है ना। दूसरा, enhances the dignity of the individual, मतलब कि एक इंडिविजुअल की जो डिग्निटी है उसको एनहेंस करता है। मतलब मेरी एक आइडेंटिटी इतनी खतरनाक है, मान लो कि भाई कोई कोई नॉर्मल इंसान भी है, ठीक है, कोई नॉर्मल छोटी जॉब करने वाला भी है, पर अगर तुम देखो तो उसका भी इक्वल से है गवर्नमेंट के अंदर जितना कि एक बहुत ही अमीर आदमी का है, ठीक है। दोनों जाके वोट डालेंगे, ठीक है, दोनों एक एक वोट ही डाल सकते हैं और दोनों का वोट इक्वली काउंट होगा। वहां पर यह काउंट नहीं होगा कि इसके पास एक करोड़ रुपए तो इसके वोट को दस नंबर दो, ठीक है, इसके पास सिर्फ सौ रुपए तो इसके वोट को कोई वैल्यू मत दो, ऐसा कुछ नहीं होगा, सबका वोट एक एक ही काउंट होगा। तो एक इंडिविजुअल, जैसे मैं अकेला अगर इंडिविजुअल हूं तो मैं अपने आप को तो बहुत इंपॉर्टेंट महसूस करूंगा ना कि भैया यार मैं वोट दे रहा हूं इसलिए सरकार आ रही है, ठीक है। चलो, तीसरा, improve the quality of decision making, क्योंकि डिसीजन मेकिंग एक ऐसी चीज है जिसमें डिसीजन लोगों के लिए बनाया जा रहा है, तो जब लोग इन्वॉल्व होते हैं तो कहीं ना कहीं लोगों का फायदा ही ज्यादा होने के चांसेस होते हैं। Provides a method to resolve conflicts, मतलब कि देखो अगर मान लो कोई दंगे फसाद हो गए, ठीक है, यहाँ कहीं कॉन्फ्लिक्ट हो गया, ठीक है, कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, तो कुछ तो मेथड होना चाहिए ना। अगर डेमोक्रेसी नहीं है, अगर अलग अलग लोगों ने मिलकर इलेक्ट नहीं किया गवर्नमेंट को, तो फिर तो सब लोग लड़ने लग जाएंगे कि तूने मेरे साथ ऐसा किया, मैंने तेरे साथ ऐसा किया, फिर तो लड़ाई झगड़ा ही चलता रहेगा जीवन भर। तो ये तो बिल्कुल सही बात नहीं है। Allows room to correct mistakes, मतलब अगर कुछ गलती होती है तो उसको करेक्ट कर सकते हैं। अब यहां पर ध्यान से सुनो, democracy is better, democracy is not the best, democracy is better, ठीक है। तुम्हारे पास में चार ऑप्शन है, मान लो ए बी सी और डी, ठीक है, तो इन चार में से ये डी फॉर डेमोक्रेसी बेटर है, क्योंकि हमारे पास में फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट लिमिटेड है, ऐसा नहीं कि हमारे पास में हजारों फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट है, चार पांच फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट है, तो उन चार पांच में से कंपैरेटिवली डेमोक्रेसी अच्छी है। मतलब कि अगर मैं सब फॉर्म्स में कंपेयर करूं तो हो सकता है किसी में ए अच्छी हो, किसी में बी अच्छी हो, किसी में सी अच्छी हो, पर जो डी फॉर डेमोक्रेसी है, ठीक है, मान लो कि ये ए फॉर मोनार्की हो गई, बी फॉर डिक्टेटरशिप, ऐसा समझ लो, ठीक है, तो मान लो ये चार ऑप्शन है, अब चार में से हो सकता है कहीं पे ये अच्छा है, कहीं पे अच्छा है, कहीं पे अच्छा है और कहीं पे ये अच्छा है। पर अगर हम ओवरऑल देखें कि भैया ओवरऑल क्या अच्छा है, तो ओवरऑल मेरे को पता चलेगा कि डी अच्छा है। भले डी में कुछ दिक्कतें हैं, पर as compare to A B और सी इसमें दिक्कतें कम हैं और फायदे ज्यादा हैं, तो इसलिए democracy is better, it is not the best, comparatively better. मतलब हमारे पास जो ऑप्शंस अवेलेबल है, मान लो तुम्हारे पास चार ही ऑप्शंस है, ठीक है, मान लो तुम जैसे कुछ भी एग्जांपल है, तुमको कार लेनी है, अब दुनिया में सिर्फ चार ही कार बची हुई है, ठीक है, अब उन चार कार्स में से तुमको कोई सी एक कार लेनी है, तो तुम देखोगे कि यार देखो किसी में कुछ अच्छा ही होगा, किसी में खामियां होंगी, तो चारों में से बेटर कौन सी है तुम वही चूज कर सकते हो, क्योंकि पांचवी कार तो है नहीं, तो इन चार में से कोई चूज करना है, इसलिए डेमोक्रेसी is better, ठीक है, मतलब बाकी ऑप्शंस के मुकाबले अच्छी है, ठीक है। चलो, Most basic outcomes of democracy, सबसे बेसिक आउटकम्स क्या है, सबसे बेसिक रिजल्ट क्या है डेमोक्रेसी के? पहला तो यह है कि इट इज अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव और तीसरा लेजिटिमेट। अब इन तीनों के मतलब समझाता हूं, बट इस चीज का ध्यान रखो कि ये तीन वर्ड जो हैं ये तुम याद रख लो। मतलब तुमको मतलब भले ही समझ में आ गया कि अकाउंटेबल का मतलब ये होता है, रिस्पॉन्सिव ये होता है, लेजिटिमेट, पर तुमको जब आंसर लिख रहे होगे तो ये वर्ड्स बहुत मैटर करते हैं। मतलब अकाउंटेबल वर्ड लिखने के बहुत नंबर होंगे, ठीक है। भले तुम इसका मतलब छाप दो पूरा पूरा करे ये वो ये वो ये वो, ये वर्ड अगर मिल जाएगा ना चेक करने वाले को तो वो वैसे ही नंबर दे देगा। सिमिलरली रिस्पॉन्सिव, सिमिलरली लेजिटिमेट। तो ये तीन मेजर आउटकम्स है डेमोक्रेसी के। अब एक एक करके समझते हैं भाई अकाउंटेबल का मतलब क्या होता है। अरे यार हम बोलते हैं घर पे कि जैसे कि मान लो आ, मेरे मैं मान लो कि मेरे दोस्त के पेरेंट्स है ना, कई बार ऐसा होता है, तो मेरे दोस्त के पेरेंट्स हैं तो वो उनके बच्चे को मेरे साथ भेज रहे हैं मान लो किसी बर्थडे पार्टी में, तो वो क्या बोलते हैं, बेटा तेरी जवाबदारी है कि तू इनको तू इसको दस बजे से पहले घर छोड़ देगा। मतलब कि I am accountable to my friends parents, ठीक है। मान लो मेरा दोस्त है गट्टू, उसके पापा ने मुझे बोला कि बेटा दस बजे से पहले इसको घर ला देना, मतलब कि मेरी जिम्मेदारी है, I am accountable, I am answerable to his father, ठीक है। मैं मेरी जवाबदेही बनती है उनको, मैं उनके लिए रिस्पॉन्सिबल हूं कि अगर दस बजे से लेट हो गया तो मुझे उनको जवाब देना पड़ेगा कि क्यों लेट हुआ। तो यही चीज होती है अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबल का मतलब कि आप आंसरेबल हो, आप रिस्पॉन्सिबल हो। सिमिलरली जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है it is accountable to the citizens, मतलब कि अगर वो कुछ गलत कर दे तो उसको जवाब देना पड़ेगा सिटीजन्स को। मान लो डिक्टेटरशिप होती है, फिर मोनार्की होती है, एक ही राजा राज चला रहा होता तो उसको क्या करना, भाड़ में जाओ तुम, मैं तो मेरी मर्जी जो करूंगा, तुम चिल्लाते हो खड़े होकर, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो पर डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता, डेमोक्रेसी में तुम चिल्लाओगे तो फर्क पड़ेगा, ठीक है। ये चीज है, बहुत ही अच्छे से समझाया मैंने, ऐसा लग रहा है खुद पे प्राउड फील हो रहा है कि वाह क्या बात बोली है, ठीक है। कभी कभी ऐसा हो जाता है, ठीक है, कभी कभी हम भावनाओं में बह के कुछ अच्छी अच्छी बातें भी कर देता हूँ। चलो, citizens have the right to choose their leaders and take part in decision making. तो citizens are taking part in decision making, ठीक है। Citizens have to have the, तो सबसे पहली चीज तो ये होगा कि भाई चूंकि citizens are taking part in decision making, तो एक तरीके से गवर्नमेंट भी अकाउंटेबल हो गई और सिटीजन्स को भी एक इंपॉर्टेंस फील हुई, सिटीजन्स भी अकाउंटेबल हो गए कि यार हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम अच्छे लीडर को इलेक्ट करें। तो टू साइडेड अकाउंटेबिलिटी इस तरीके से तुम समझ सकते हो, ठीक है। Citizens have the right to know whether decision was making, मतलब कि सिटीजन्स को देखो, मेरा Social Science पढ़ाने का तरीका यह है कि मैं तुमको स्लाइड्स का पूरा मतलब समझा दूंगा, पर तुमको पॉज करके उसको रीड करना पड़ेगा। तो तुम पॉज करना और इसको पूरा का पूरा रीड करना। मैं रीड करने में टाइम वेस्ट नहीं करता हूं, तुम लोगों को जैसा पता होगा ऑलरेडी। मैं तुमको समझाऊंगा, तुमको पॉज करके रीड करना है। सिर्फ अगर तुम्हें पांच से छह सेकंड एक्स्ट्रा रीड करने के दे दो तो तुम्हारी प्रिपरेशन दो से तीन गुना बेटर हो जाती है, ठीक है। तो पांच से छह सेकंड दो एक्स्ट्रा रीड करो, मजा आएगा, ठीक है। अब देखो, सिटीजन्स को यह हक है जानने का कि भाई कोई भी डिसीजन सही से लिया गया कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि मनमर्जी। अब मान लो मोनार्की, मैं राजा हूं देश का, अब मेरी रात में इच्छा हुई कि एक काम करते हैं यार, ब्लू कलर बैन कर देते हैं, मुझे ब्लू कलर पसंद नहीं है, तो सब जगह से ब्लू कलर हटा दो। तो मैंने सुबह उठ के लॉ बना दे कि जाओ ब्लू कलर सब जगह पोत दो, हटा दो सारा ब्लू कलर, ठीक है। तो अब इसमें लोगों का कोई लेना देना नहीं है, मैंने बोल दिया तो बोल दिया, ठीक है। इसीलिए सिटीजन हैव द राइट, यहां पर सिटीजन्स को हक है कि तुमने सही से डिसीजन लिया कि नहीं लिया, वो ये चीज जान सकते हैं, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया।
रिस्पॉन्सिव, रिस्पॉन्सिव मतलब कि रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा। रिस्पॉन्सिव मतलब क्या होता है कि भाई इसकी टच स्क्रीन बहुत रिस्पॉन्सिव है, हम बोलते हैं ना कि इसका डिस्प्ले बहुत रिस्पॉन्सिव है, मतलब कि हम जब इसको टच करें तो हमको बराबर फीडबैक दे रहा है, मतलब अगर हम इसमें कुछ भी चेंज कर रहे हैं तो हमको वहां से रिजल्ट मिल रहा है। तो रिस्पॉन्सिव का मतलब यही होता है कि अगर मान लो हम कुछ भी गुहार लगाते हैं सरकार के सामने तो उसको हमें रिस्पॉन्ड देना पड़ेगा, उसको जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। Responsive towards the need of people, citizen have the right to hold out. मैंने वही बोला कि अगर मान लो कि किसी राजा के घर के बाहर आकर लोग चिल्लाने लगे तो उसको क्या फर्क पड़ता है, बाहर में जाओ चिल्लाओ जितना चिल्लाना, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। पर डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं होता। डेमोक्रेसी में अगर तुम चिल्लाओ, डेमोक्रेसी में अगर तुम आ, ऐसे धरने कर लो, डेमोक्रेसी में अगर तुम प्रोटेस्ट करो तो तुम्हारी आवाज को सुनना ही पड़ेगा गवर्नमेंट को, ठीक है। गवर्नमेंट का ये ड्यूटी है कि वो तुम्हारी तुम्हारे जितनी भी कंफ्यूजन है, जितनी भी तुम्हारी प्रॉब्लम्स है, उन सबको सॉल्व करे, तो इट इज रिस्पॉन्सिव, ठीक है। तीसरा है लेजिटिमेट। लेजिटिमेट का मतलब होता है हाई वैल्यूड। हाई वैल्यू मतलब कि भाई एक तरीके से तुम देखोगे कि यार इस चीज को करने में सबसे तगड़ी वैल्यू है, ऐसा समझते ना हम। जैसे कि मान लो कि यार मेरे लिए ये घर लेना एक बहुत लेजिटिमेट डिसीजन है। मान लो कि मैं कहीं घर लेने गया तो मैंने दस घर सिलेक्ट किया और उनमें से एक घर दिखा मुझे, तो मैं बोलूँ कि यार इस घर को लेना मेरे लिए बहुत एक लेजिटिमेट डिसीजन है। लेजिटिमेट मतलब कि हाई वैल्यू डिसीजन है, मतलब ओवरऑल मुझे इसमें सबसे बढ़िया चीजें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो लेजिटिमेट क्यों है ये? क्योंकि लोगों ने ही इलेक्ट किया है इसको। तो जिनके ऊपर आपको राज करना है अगर वो ही लोग इलेक्ट कर रहे हैं तो अरे ज्यादा भावुक हो गया मैं, ठीक है। तो जिनके ऊपर आपको एक तरीके से गवर्न करना है, एक तरीके से उनको कंट्रोल करना है, अगर वही लोग आपको चूज कर रहे हैं तो फिर तो लेजिटिमेट हो ही गई ना गवर्नमेंट, क्योंकि सब लोगों की मंजूरी से बनी है, सब लोग मंजूर हुए इस बात को करने के लिए, तब जाके लेजिटिमेट बनी है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। अब देखो, अभी हमने देख लिया भैया ठीक है डेमोक्रेसी बहुत बढ़िया है, दुनिया की सबसे अच्छी चीज है, इस मामले में भी अच्छी है। मान लो कि तुम्हारी इक्वालिटी है, तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अकाउंटेबिलिटी है, दुनिया भर की सब चीजें। अब भैया पैसे की बात करते हैं, ठीक है। अब हम दिमाग लगाते हैं पैसे की तरफ कि इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कैसा होता है किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में। इकोनॉमी, सिर्फ और सिर्फ पैसे की बात कर रहे हैं, अभी हम बाकी चीजों की बात नहीं कर रहे, सेफ्टी की बात नहीं कर रहे, रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात नहीं कर रहे, किसी सिर्फ पैसे की बात कर रहे हैं, ठीक है। हमको अभी सिर्फ पैसे से मतलब है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं कि डेमोक्रेसी के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट का क्या रोल रहता है। तो देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि नाइनटीन फिफ्टी से दो हज़ार तक, मतलब इन पचास सालों में ऐसा देखा गया कि डिक्टेटरशिप के अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो थी वो काफी बेटर थी एज कंपेयर टू डेमोक्रेसी। तुम बोलोगे भैया ऐसे कैसे, तो तुमको आगे पता चलेगा। पर यहां पर हमें समझ रहे हैं कि भाई डेमोक्रेसी जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ के मामले में कमजोर पड़ गई। मैंने क्या बोला कि भाई बेस्ट नहीं है डेमोक्रेसी, कुछ कुछ मामलों में बुरी है, कुछ कुछ मामलों में अच्छी है, पर कंपैरेटिवली देखा जाए तो सबसे अच्छी है। तो किन मामले में अच्छे नहीं है उनके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं कि भाई डेमोक्रेसी के कॉन्स क्या है, ठीक है, प्रॉस कॉन्स डिस्कस कर रहे हैं। तो क्या क्या डिसएडवांटेजेस है, क्या क्या कॉन्स है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ डेमोक्रेसी के अंदर लैक करती है। देखो देखो देर आर, अब हम अब देखो डेफिनेटली हमने समझ लिया कि डिक्टेटरशिप के अंदर डिक्टेटरशिप के अंदर इकोनॉमिक डेवलपमेंट ज्यादा अच्छी होती है, पर हम सिर्फ डेमोक्रेसी को इस बेसिस पर रिजेक्ट नहीं कर सकते। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि डेमोक्रेसी तेरे अंदर जो है इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छी नहीं है तो हम तुझे चूज नहीं कर रहे, ऐसा नहीं कर सकते हम, ठीक है। सिर्फ ये एक फैक्टर नहीं है, फैक्टर डेफिनेटली है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, पर इसके मुकाबले बाकी फैक्टर्स भी हैं जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम उन फैक्टर्स को लेते हुए ये समझ लेते हैं कि डेमोक्रेसी बेटर है, ठीक है। भले एक दो चीजों में डेमोक्रेसी मात खा जाती है, पर बाकी चीजों में डेमोक्रेसी अच्छी है, ठीक है। जैसे there are many factors like population size, global situation etcetera. तो सिर्फ एक इकोनॉमिक ग्रोथ हमको इस चीज का अंदाजा नहीं देती है, ठीक है।
अब देखते हैं कि भाई डेमोक्रेसी के अंदर ऐसा क्यों होता है। तो इकोनॉमिक सिचुएशन एंड डेमोक्रेसी समझ ले। तो तुम देखोगे इस फोटो के अंदर कि जो रिच होते हैं वो सबसे ज्यादा पावरफुल होता है डेमोक्रेसी के अंदर, ठीक है। The rich people are the most powerful. Although तुम समझ लो कि भाई इक्वालिटी होती है, ये होता है, वो होता है, पर प्रैक्टिकली तुमको भी पता है कि जिसके पास पैसा है उसकी आवाज बोलती है, ठीक है। जिसके पास नोट है उसके पास सब है, ठीक है। तो जहां जेब में नोट होता है वहां सब कुछ किया जा सकता है, ठीक है। पैसे से ऑलमोस्ट देखो करप्शन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जहां पर एक गरीब आदमी अपने छोटे से काम के लिए मान लो कि बार बार चक्कर काट रहा है पुलिस पुलिस स्टेशन के या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफिस के या फिर नगर निगम के, वहीं पे जो बड़ा आदमी होता है कोई, उसको जाना भी नहीं पड़ता, नगर निगम उसके घर आ जाता है, ठीक है, लोग उसके घर आ जाते हैं। तो ये चीज़ होती है, ये प्रैक्टिकल चीज़ है, इसमें बुरा मानने वाली कोई बात है नहीं, ये है, ठीक है, ये एक डिसएडवांटेज है डेमोक्रेसी का। तो इसके लिए rich are the most powerful, middle class जो होते हैं वो थोड़े कम पावरफुल होते हैं और पुअर तो बहुत ही पुअर होते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि हम बोलते हैं ना the rich gets richer the poor gets poorer, ठीक है। तो जो अमीर है वो अमीर होते जा रहे हैं, जो गरीब है वो गरीब होते जा रहे हैं, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। डेवलपमेंट, अब एक और, एक और चीज, डेमोक्रेसी आ गई, इसका मतलब डेमोक्रेसी ने ठेका नहीं ले रखा डेवलपमेंट करने का, ठीक है। मतलब development is not guaranteed in democracy. Democracy definitely अच्छी है, पर डेवलपमेंट करना अल्टीमेटली लोगों के हाथ में है कि लोग कितने स्किल्ड हैं वहां के, ठीक है भाई। ऐसे तो बहुत सारी, जैसे अब यूएई है, ठीक है, तो अगर मैं दुबई की बात करूं तो दुबई लगती है ना बहुत ही खतरनाक सिटी भाई, क्या मतलब सिटी है, बिल्डिंग्स बड़ी बड़ी, बिल्कुल रिच लगती है, बिल्कुल क्लासी लगती है। वहां पर डेमोक्रेसी नहीं है, पर फिर भी वो बहुत सही है, ठीक है। तो democracy does not guarantee development कि डेमोक्रेसी होगी तो अब तो पक्का डेवलपमेंट हो जाएगा, चलो छोड़ो भाई। ऐसा ऐसा होता ना कि तुमने एक कोचिंग ज्वाइन कर ली या तुमने मान लो इंस्टीट्यूशन ज्वाइन कर लिया, तो मान लो कि तुम padhle से पढ़ रहे हो, तो यहाँ पर तुमको गारंटी नहीं कि तुमको 99% आ जाएंगे, तुमको पढ़ना पड़ेगा। भले ही तुमने एक बहुत अच्छा सोर्स चूज कर लिया कि चलो हम padhle से पढ़ेंगे, पर तुम्हारे पास गारंटी नहीं है, तुमको पढ़ना तो खुद ही पड़ेगा, ठीक है। वैसे ही डेमोक्रेसी भले ही आ गई, तुमको बहुत सारे एडवांटेज मिलेंगे उसके फॉर श्योर, तुम बहुत सारी चीजें कर सकते हो, पर एट the end करना तुमको ही है, ठीक है। तो development depends on the people and the government. Democracy का इसका क्या लेना देना, ठीक है, डेमोक्रेसी इसके लिए कैसे गलत हुई, ठीक है, तो ये चीज है। But it can compete with dictatorship और इकोनॉमिक ग्रोथ। तो देखो ऐसा भी नहीं कि बिल्कुल डेमोक्रेसी घटिया ही है। अब हमने बोल दिया कि भाई डिक्टेटरशिप अच्छी इकोनॉमिक ग्रोथ में, तो ऐसा भी नहीं कि डेमोक्रेसी मतलब कि सबसे गरीबी हो गई, ऐसा नहीं होता। It can compete, ठीक है। बहुत सारे डेमोक्रेटिक कंट्रीज बहुत रिच भी हैं, ये तो बस मैं ओवरऑल एग्जांपल दे रहा है, ठीक है। तो डिक्टेटरशिप में ऐसा क्यों होता है, हालांकि तुम्हारा रीजन यहां पर दिया नहीं है, बट रीजन इसका ये भी है कि डिक्टेटरशिप में फास्ट डिसीजन मेकिंग होती है, करप्शन कम होता है, ठीक है, एक तरीके से, क्योंकि वहां पर चूंकि एक ही आदमी है जो सबसे ऊपर कर रहा है और उसके पास सुप्रीम पावर है, तो वो जो चाहे कर सकता है। अब अगर उसकी नीयत अच्छी है तो वो अच्छे काम करेगा, अगर उसकी नीयत बुरी है तो बुरे काम करेगा। अगर उसकी नीयत अच्छी है, वो चाहता है डेवलपमेंट करवाना उसकी कंट्री के अंदर, तो चूंकि उसके ऊपर कोई क्वेश्चन करने वाला है नहीं, तो वो कुछ भी कर सकता है ना। मतलब आज मान लो इंडिया के अंदर कोई भी अच्छी पॉलिसी गवर्नमेंट लाना चाह रही है, तो 100 लोग अड़ंगा लगाने आ जाएंगे कि अरे इसको ऐसे नहीं, इसको वैसे कर दो, ऐसे कर दो। वहां पर ऐसा कुछ नहीं होगा, वहां पर आज डिसीजन बना कल इंप्लीमेंट हो जाएगा। यहां पर तुमको एजुकेशन पॉलिसी जो चेंज होने का डिसीजन आया था उसको इंप्लीमेंट होता था आराम से 5-6 साल लग जाएंगे, पर वहां पर अगर ऐसा कुछ चेंज होता तो फटाफट हो जाता, क्योंकि वहां पर अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ठीक है। तो अगर उन्होंने कुछ गलत भी कर दिया तो भी उनको किसी को जवाब नहीं देना है। यहां पर अगर सरकार ने थोड़ा सा भी गलत कर दिया तो उनको सबको जवाब देना पड़ जाएगा। इसीलिए वहां पर कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे डिसीजन फास्ट होते हैं, वहां पर क्लीनलीनेस अच्छी होती है, वहां पर जो क्राइम होते हैं उनके लिए सजा बहुत खतरनाक होती है, क्योंकि क्वेश्चन करने वाला कोई नहीं है, ठीक है। अब अगर तुम्हारी नीयत बुरी है, अब पर इसमें अब तुम बोलोगे भैया डिक्टेटरशिप ज्यादा अच्छी है, मतलब यार वहां पर तो फटाफट हो जाता है, पर तुम ऐसा समझो कि डिक्टेटरशिप में बस वो कुछ लोगों की नीयत के ऊपर पूरी पॉपुलेशन कंट्रोल हो रही है ना। चलो इत्तेफाक से, कोइंसिडेंस से चलो वो अच्छे निकले तो बहुत अच्छा काम हो गया। अगर मान लो कि उनमें से कुछ लोग बुरे निकल गए तो फिर तो कुछ भी रूल बना देंगे, तुम किसके सामने सवाल करने जाओगे? वो बोल देंगे कि भैया घर से बाहर निकलना बंद, तो क्या बंद, बंद कर दोगे क्या? पर डेमोक्रेसी में हम चिल्ला सकते हैं कि अरे हम बाहर जाना बंद नहीं करेंगे, हम तो बाहर निकलेंगे, तुमको जो करना कर लो। हम यहां नारे लगा सकते हैं, वहां नारे लगाने पे जेल डाल देंगे अपनों को, ठीक है। तो इसलिए डिक्टेटरशिप से ज्यादा अच्छी डेमोक्रेसी होती है। चलो बहुत बढ़िया, भावुक हो गया मैं। Reduction of inequality and poverty, देखो democracy are based on political equality, तो डेमोक्रेसी के अंदर डेफिनेटली पॉलिटिकल इक्वालिटी होती है, पर इकोनॉमिक की this is not the same case for economy. मतलब इकोनॉमी में डेमोक्रेसी डेफिनेटली ऊपर नीचे होती है, लोग भले इक्वली ट्रीट होते हैं, पर एक्चुअली अगर तुम देखो तो इकोनॉमिक टर्म्स में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस हैं आज भी, ठीक है। बहुत अमीर लोग भी हैं, मतलब तुमको पता होगा कि eighty percent of the wealth generally क्या होता है, जैसे इंडिया में तो ये और ज्यादा है, मतलब जनरली कंट्रीज में क्या होता है कि एटी परसेंट जो वेल्थ है पूरी कंट्री की वो ट्वेंटी परसेंट लोगों के हाथों में होती है, या ऐसा भी होता है कि 90% वेल्थ टॉप के 5% लोगों के हाथ में। मतलब कि जो टॉप के 5% लोग हैं वो इतने पावरफुल हैं कि उनके पास में पूरे देश की 90% संपत्ति है, 90% वेल्थ है, ठीक है। भले ही फिर देखो इसमें अच्छे बुरे की कोई बात नहीं है, हो सकता है कि किसी ने अपने दम पे खुद ने कमाई हो, ठीक है, कोई अपने दम पे अपनी मेहनत करके खुद पैसा कमा रहा है और करोड़पति अरबपति बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। पर हम सिर्फ अभी डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ देख रहे हैं कि सिनेरियो कैसा है, अभी हम अच्छा बुरा कमेंट नहीं कर रहे उस पर, ठीक है। चलो, the rate of economic inequality is increasing, तो भाई डेमोक्रेसी के अंदर ये चीज़ तो होती है कि इकोनॉमिक इनइक्वालिटी इंक्रीज हो रही है, अभी भी हमको पता है। देखो a small number of ultra rich enjoy a lot of benefits, ठीक है, और जो बॉटम होते हैं सोसाइटी, जो सोसाइटी के नीचे होते हैं उनके लिए बहुत कम एडवांटेजेस होते हैं, बहुत कम चीज़ें होती हैं, तो ये तो है ही है, ठीक है। पर एक्चुअल लाइफ में देखो तो democracy is not very successful in reducing economic inequalities, ठीक है। तो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज को रिड्यूस करने में डेमोक्रेसी कोई बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुई, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है। और डेमोक्रेटिक जो भी गवर्नमेंट होती है जिनको इलेक्ट कर लेते हैं वो जनरली पॉवर्टी या गरीबी के क्वेश्चन पे, गरीबी वाले फैक्टर पे इतना ज़्यादा काम नहीं करती है। उसका एक रीज़न ये भी है कि गवर्नमेंट जो पावर में है उसमें कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हाथ उन पावरफुल लोगों का ही है, ठीक है, जो बहुत अमीर है, जिनका बहुत पैसा है, क्योंकि जो बहुत पावरफुल लोग हैं वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। मतलब हमेशा गवर्नमेंट चाहेगी, मतलब गवर्नमेंट में क्या है, कुछ लोग ही हैं, अब वो लोग क्या सोचेंगे कि यार हम पहले उन बड़े लोगों का काम कर दें यार, ठीक है, ये बड़े लोग हैं नाराज हो जाएंगे तो फिर हमारी तकलीफ हो जाएगी। तो बड़े लोग जो है यहाँ पर जिनके पास बहुत पैसा है, बहुत संपत्ति है, बहुत पावर है, वो बड़े लोगों का काम पहले किया जाता है, उनको पहली प्रेफरेंस दी जाती है। अगर वहीं पर बोलेंगे कि नहीं हम बड़े लोगों को छोड़ो गरीबों के गरीबों पे के ऊपर ध्यान देंगे, तो बड़े लोग कहीं बुरा ना मान जाए, क्योंकि बड़े लोग सोचेंगे कि यार तुम गरीबों पर क्या ध्यान दे रहे हो, हमारा काम करो ना यार, गरीब लोगों का क्यों काम कर रहे हो। तो ये सब चीजें होती हैं, प्रैक्टिकल है, ठीक है। अभी एग्जाम में लिखने वाली चीजें नहीं है, मैं तुमको बता रहा हूं बस समझाने के लिए, ठीक है। अब देखो एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी, इसका मतलब कि अलग अलग टाइप के, अलग अलग रिलीजन, अलग अलग रेस, अलग अलग लिंग्विस्टिक कम्युनिटी, अलग अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग कैसे एक साथ साथ में रहते हैं, क्योंकि डाइवर्स तो है by cultures, by bringing up, या फिर बाय बाय अपब्रिंगिंग, या फिर बाय बर्थ प्लेस, अलग अलग डिफरेंसेस तो हैं, पर ऐसे अलग अलग डिफरेंसेस वाले लोगों को साथ में लेके कैसे चला जाता है डेमोक्रेसी के अंदर, हम उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं, ठीक है। तो देखो, कोई भी सोसाइटी पूरी तरह से कॉन्फ्लिक्ट फ्री नहीं हो सकती। मतलब जहां लोग हैं, भाई ये बात तो है ना कि बर्तन है तो बजेंगे ही सही, मतलब कि कहने का मतलब ये तो कैसा एग्जांपल था कि कुछ और ही होता था, मतलब खाली बर्तन बजते हैं वो तो खैर अलग, चलो मेरे मुहावरे वैसे भी कमजोर है, मेरी Hindi राइटिंग तो और घटिया, पर एनी which ways कहने का मतलब ये है कि इतने सारे टाइप के, इतने सारे कम्युनिटी के लोग हैं, तो डेफिनेटली ऐसा तो हो नहीं सकता कि बिल्कुल ही कॉन्फ्लिक्ट फ्री हो जाए, मतलब कॉन्फ्लिक्ट हो ही नहीं, सभी बिल्कुल प्यार से रहे। भाई प्यार से रहो बहुत अच्छी बात है, पर प्रैक्टिकली हमेशा ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। कुछ ना कुछ कॉन्फ्लिक्ट तो होंगे भाई, थोड़ा बहुत कॉन्फ्लिक्ट होगा। फैमिली मेंबर्स मान लो कि परिवार के अंदर सब लोग बहुत अच्छे हैं, पर कहीं पे फूफा जी बुरा मान गए, कहीं पे चाचा जी बुरा मान गए, कहीं पे बुआ जी बुरा मान गई, ठीक है, कहीं पे चाचा, कहीं पे ताऊ, कोई भी बुरा, थोड़ा बहुत बुरा तो कोई ना कोई मान ही जाता है, ठीक है। थोड़े बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स तो हर फैमिली में होता है। तो सिमिलरली डेमोक्रेसी के अंदर भी थोड़े बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स तो होते ही होते हैं, हम कंप्लीटली कॉन्फ्लिक्ट फ्री उसको नहीं बना सकते हैं, ठीक है। पर हम कहीं ना कहीं इन डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करना सीख सकते हैं। जैसे कि हम एक फैमिली का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। मान लो कि कोई घर के बड़े बुजुर्ग हैं, उनको कुछ चीज़ पसंद नहीं है, जैसे कि मान लो कि मैं रात को ग्यारह बजे के बाद आऊँ, ये मेरे घर के बड़े बुजुर्गों को पसंद नहीं है, तो दो चीजें हो सकती है, या तो मैं लड़ाई कर लूं कि मैं तो ग्यारह बजे के बाद आऊंगा, आपको जो करना हो कर लो, तो वो भी लड़ेंगे मैं भी लड़ूंगा, या फिर हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर सकते हैं। मैं बोल दूं कि यार एक काम करते हैं, साढ़े ग्यारह का टाइम फिक्स कर लेते हैं, मैं साढ़े ग्यारह तक पक्का घर आ जाऊंगा, आप भी अपना ग्यारह से थोड़ा साढ़े, मतलब समझौता कर ले थोड़ा सा। तो ऐसे में हम क्या, हम उनके हम उनके डिफरेंसेस समझ रहे हैं, हम उनका पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहे हैं कि नहीं उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू सही है अपनी जगह, और वो भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझ रहे हैं, वो भी समझ रहे हैं कि यार नहीं लड़का मान लो कि कहीं काम कर रहा है, फिर कहीं बिजी या फिर इंजॉय कर रहा है अपने लाइफ को, तो थोड़ा बहुत उसको छूट दे दें। और मुझे भी समझना चाहिए कि यार यार वो बड़े लोग हैं तो वो थोड़ी मेरी केयर कर रहे हैं, मेरा कंसर्न या फिर उनके जो भी रूल्स है वो सब कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हम अगर एक दूसरे की बातों को समझेंगे, if we learn to respect these differences, तो कहीं ना कहीं हम उस चीज को मिनिमाइज जरूर कर सकते हैं। भाई खत्म नहीं होगी लड़ाई, कहीं ना कहीं वो मनमुटाव चलता रहेगा, पर कम जरूर हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया यार, क्या बढ़िया समझाता हूं यार मुझे कभी कभी तो ऐसा लगता है कि भाई अपोनेंट भगवान है। चलो, two conditions in order to achieve this outcome. देखो ये आउटकम हम कब कब ला सकते हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अच्छा हाँ ये दो लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। It is necessary to understand that democracy is not simply rule by majority opinion, ठीक है। जो मेजॉरिटी का ओपिनियन है सिर्फ उसके ऊपर बेस पे हम डिसीजन नहीं ले सकते। मान लो कि कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी मेजॉरिटी में है तो हम सिर्फ उसके फेवर में डिसीजन नहीं ले सकते, हमको माइनॉरिटी का भी ध्यान रखना है। तो थोड़ी मॉरल वैल्यूज हो गई चैप्टर में, ऐसा कुछ है नहीं, बस ऐसी थोड़ा मॉरल ज्ञान ही दे रखा है इस पूरे चैप्टर के अंदर, ठीक है। दूसरा, it is also necessary that rule by majority does not become rule by majority community. मतलब कि मेजॉरिटी का रूल है तो वो वोट के हिसाब से गिना जाए, मेजॉरिटी कम्युनिटी के हिसाब से ना गिना जाए। मतलब कि अगर आपके पास में बहुत अच्छे ज्यादा वोट है, आप मेजॉरिटी गवर्नमेंट है तो वो ठीक है, पर कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेजॉरिटी कम्युनिटी रूल कर रही है। मतलब कि जो कम्युनिटी मे, मे, मतलब मेजर है उस कंट्री के अंदर, मान लो किसी पर्टिकुलर रीजन रिलीजन के लोग बहुत ज्यादा एटी नाइन्टी परसेंट है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो लोग रूल कर रहे हैं या वो लोग कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। कंट्रोल गवर्नमेंट को करना चाहिए, पर वो मेजॉरिटी कम्युनिटी का रूल नहीं बनना चाहिए कभी भी, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि जो माइनॉरिटी वाले लोग होंगे, जो बचे हुए दस बीस परसेंट लोग होंगे, उनको तो ऐसा लगेगा कि यार हमारी वैल्यू है नहीं, यही लोग राज चला रहे हैं, तो डिफरेंसेस आएंगे, ठीक है। तो इसलिए हमको कहीं ना कहीं ऐसा समझौता करना पड़ता है। Dignity and freedom of citizen, देखो डेमोक्रेसी जो है वो स्टिल बहुत ज्यादा सुपीरियर है As compare to any other form of government. अगर हम बात करें कि किसी पर्टिकुलर इंसान की डिग्निटी कैसी है, इंपॉर्टेंस कितनी है, फ्रीडम कितनी है, तो फ्रीडम सबसे ज़्यादा डेमोक्रेसी में ही होती है, ये तो फॉर श्योर सी बात है। Because democracy provides these two things, dignity, ठीक है, डिग्निटी कैसे देती है भाई, राइट टू वोट है, वुमेन को भी राइट टू वोट है, ठीक है, रिजर्वेशन, अलग अलग कास्ट ग्रुप के लिए रिजर्वेशन, मान लो कि डिक्टेटरशिप है मोनार्की में जो लोअर क्लास लोग हैं उनको बिल्कुल आउटलाइन ही कर दिया जाता है, उनको बिल्कुल कुछ नहीं कर, किया जाता, उनको बिल्कुल भाव नहीं दिया जाता, पर डेमोक्रेसी के अंदर सबके पास में इक्वल राइट टू वोट है, ठीक है। दूसरा फ्रीडम भी है, फंडामेंटल जो छह फंडामेंटल राइट्स होते हैं, ठीक है, वही right to speech, right to वो वो सारी चीज़ें जितने भी राइट्स होते हैं वो भी हैं, ठीक है, तो फ्रीडम भी है सबके पास में, ठीक है। चलो फटाफट अब कुछ PYQs देख लेते हैं। ये PYQs जो हैं ये हमने padhle के नोट्स से ही लिए हैं, तो अगर तुमको ये नोट्स चाहिए, यहाँ पर तुमको करीब बहुत सारे 15-20 PYQs है, मैंने यहाँ पर उनमें से सिर्फ 5-6 सिलेक्ट किए हैं, तुम वो सारे के सारे PYQs देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, padhle के वेबसाइट पर जाके या फिर padhle की मोबाइल ऐप डाउनलोड करके तुम वो चीज़ देख सकते हो। बट फॉर now अगर हम फटाफट PYQs की बात करें तो चलो देख लेते हैं। How can you say the democracies are based on political equality? तो democracy is based on political equality as individuals have equal weight in electing their representatives. तो जो चीज़ मैंने चैप्टर के अंदर बताई वही चीज़ तुमको PYQs में मिलेगी, बस तुमको बस इतना काम करना है कि इसको पॉज करके रीड कराना है। मैं एक एक आंसर तो समझाऊंगा नहीं लाइन बाय लाइन पढ़ के, ठीक है, तुम समझ जाओगे कि तुमने चैप्टर पूरा समझ लिया। मैंने तुमको शुरू में भी समझाया था कि कोई बहुत 100 करोड़ जिसके पास में, वो उसका भी एक वोट एक ही ग्रुप में काउंट किया जाएगा, और जो बहुत गरीब आदमी है उसका भी एक वोट एक ही ग्रुप में काउंट किया जाएगा। तो इक्वल रिप्रेजेंटेशन है, इक्वल वजन है दोनों की बातों का, ठीक है। तो ये हो गया। The assertion of social diversities, ये चलो ये बेसिकली uh, इसका मतलब है कि social diversities is very normal and can be healthy, ठीक है। बेसिकली ये चीज़, ये जो क्वेश्चन है इसका मतलब ये है कि सभी लो uh, जो सोशल डाइवर्सिटीज़ है उनको इक्वल असर्शन मिले, ठीक है, उनको सेम uh, सारे सब कुछ सेम सेम मिले, तो उसके उससे उसका एक रिजल्ट होगा कि डेमोक्रेसी बहुत हेल्दी होगी। ऐसा क्यों, तो वो हमने समझाया, ठीक है। ऐसा क्यों, क्योंकि भाई uh, जो भी कम जो uh, ऐसे ग्रुप्स होंगे जिनकी ज़्यादा मान लो कि जो लोअर क्लास ग्रुप्स हो गए उनकी भी हम डिसएडवांटेज, मतलब उनके साथ भी जो गई बीती बात है वो हम सुन सकते हैं और उनके ऊपर काम कर सकते हैं, ठीक है, हम उनको अपलिफ्ट कर सकते हैं। जब वो एक्सप्रेस करेंगे अपनी फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को, तो हम समझ सकते हैं कि यार इनके साथ में क्या हो रहा है, तो हम उनके लिए कुछ काम कर सकते हैं, तो इसीलिए, ठीक है। Social divisions affect politics definitely, ठीक है। तो इस चीज़ को हमको बहुत देखना प्रैक्टिकली कि सोशल डिवीजन कैसे पॉलिटिक्स को अफेक्ट करता है, ठीक है। तो देखो सोशल uh, डिवीजन से क्या क्या होता है कि कम्युनल पॉलिटिक्स को बहुत बढ़ावा मिलता है। कम्युनल पॉलिटिक्स मतलब कि कम्युनिटी वाइज पॉलिटिक्स करना, मतलब कि एक कम्युनिटी किसी एक पार्टी को सपोर्ट कर रही है, एक कम्युनिटी किसी एक पार्टी को सपोर्ट कर रही है, इस टाइप से, ठीक है। गवर्नमेंट जो है वो उस केस में क्या होता है कि मेजोरिटी कम्युनिटी को सपोर्ट कर रही होती है, ठीक है, as compare to minority community. तो माइनॉरिटी कम्युनिटी के इतने ज़्यादा राइट्स वगैरह नहीं सुने जाते हैं। Politic politics of social division is very normal, ठीक है, and can be healthy, it allows people to express their grievances, ठीक है। तो वही चीज़ है, ठीक है, हमने रीड कर ली। Explain three factors that are crucial in deciding the outcome of politics in social division. तो social politics of social divisions की अगर हम बात करें तो उसके क्या क्या वो चीज़ आउटकम से वो हमने यहाँ पर देख ली, ठीक है। ये देखो मैंने डायरेक्टली एक PYQ डायरेक्टली नोट्स का स्क्रीनशॉट लेके निकाला गया, 2012 का क्वेश्चन है, ठीक है। डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप के बीच में हमने डिफरेंस देखे on base of on the basis of decision making process, ठीक है। तो Democracy और डिक्टेटरशिप के बीच में तीन डिफरेंसेस हैं, सिंपल है, जो मैंने तुमको बताया वही चीज़ है, ठीक है। तो that being said, ये PYQs है तुम बहुत अच्छी तरीके से रीड कर सकते हो by pause, pausing these slides and reading it from here. Also you can go to Padhle's website और वहां से भी जाके तुम डाउनलोड कर सकते हो। This is me co founder at Padhle signing off. उससे पहले अगर तुम लोग चैनल को तो मेक श्योर कि तुम SUBSCRIBE करो, और साथ में अगर तुम लोगों ने उधर डाउटनट की ऐप पे कॉन्कर बैच में एनरोल नहीं किया है जो कि टोटली फ्री है भाई, देखो जब फ्री में इतने सारे फीचर्स मिल रहे हैं तो जा कर, कर लो ना यार, मतलब आखिरी का टाइम है, आखिरी का एक महीना बचा है, तो फ्री में अगर कोई अच्छी चीज मिल रही है तो ले लो जाके, ठीक है। नाइन्थ में जब हमने ये चीज की थी तो बहुत फायदा होता लोगों को, तो तुम तो टेंथ वाले हो तो तुमको तो बहुत फायदा होगा ही होगा, और तुम्हारे पास में टाइम भी अभी ज्यादा है, ठीक है। तो लेक्चर की slides, chapter test, practice question, ad free experience, ये सारी चीजें तुमको देखने को मिलेंगी on, exclusively on Doubtnut's app in the Conquer batch, which is completely for free. You just need to click the link in the description, you are good to go. So with that being said, I hope you guys enjoyed this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए goodbye, take care, don't forget to SUBSCRIBE and follow me on Instagram at the rate con Pranay and also follow Padhle on Instagram at the rate padhle dot in. तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।